दोस्तों, my name is Manoj Singh और डायोड की इस सीरीज को आगे बढ़ाते हुए अब हम बात करते हैं बायसिंग ऑफ डायोड, यानी PN DIODE में जो बायसिंग होती है वो कितने टाइप की होती है। तो इसमें देखें सबसे पहले दो टाइप की, FORWARD BIAS और REVERSE BIAS। तो हमारे पास यहाँ पे जो बायस है वो क्या होता है, तो बायस हम किसी डायोड को बैटरी से जोड़ते हैं तो बैटरी का अगर positive terminal P type semiconductor से और negative type, negative terminal N type semiconductor से जुड़े तब हम उसको FORWARD BIAS बोलते हैं। और यदि positive terminal N type semiconductor से और negative terminal P type semiconductor से जुड़े तब हम उसको REVERSE BIAS बोल देते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे FORWARD BIAS की बात करते हैं। तो FORWARD BIAS का मतलब पहला पॉइंट जो P side is kept at higher potential and N side at lower potential, यानी P side को हायर यानी पॉजिटिव टर्मिनल से और N side को लोअर यानी नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ते हैं। इसमें दूसरा यानी B पॉइंट है करंट और वोल्टेज में अगर हम ग्राफ खींचें इसके जंग, इस डायोड के, तो हमारे पास यहाँ पे देखें O से A तक का जो ग्राफ है वहाँ पे वोल्टेज बहुत ज़्यादा है लेकिन करंट बहुत कम है। यानी इसका मतलब है यदि हम किसी डायोड को एक्टिवेट करना चाहें तो यहाँ पे क्या होता है, वोल्टेज हमें इनिशियली ज़्यादा देनी पड़ती है जबकि करंट बहुत कम। तो इस O से A तक के रीजन को हम बोलते हैं थ्रेशोल्ड वोल्टेज और कट ऑफ वोल्टेज या नी वोल्टेज। और ये नी वोल्टेज या कट ऑफ वोल्टेज या थ्रेशोल्ड वोल्टेज जर्मेनियम के लिए होती है पॉइंट थ्री वोल्ट और सिलिकॉन के लिए होती है पॉइंट सेवन वोल्ट। ओके, यहाँ पे हमने ये PN DIODE शो भी कर रखा है कि पॉजिटिव टर्मिनल P से और नेगेटिव टर्मिनल N से। ओके, अब REVERSE BIAS की बात करते हैं तो REVERSE BIAS में P साइड को, P side is kept at lower potential and N side at higher potential. Okay, अब यहाँ पे बात आती है कि जैसे हम अगर ग्राफ लें REVERSE BIAS में तो वोल्टेज और करंट, यानी अगर हम रिवर्स में कोई वोल्टेज बढ़ाते हैं तो उसमें जो करंट है वो बहुत ही कम होती है, और एक टाइम के बाद अगर हम रिवर्स वोल्टेज को बढ़ाते चले जाएँ तो डायोड क्या हो जाता है, ब्रेक हो जाता है। तो जिस पॉइंट पे डायोड ब्रेक हो जाता है यानी डैमेज हो जाता है, उस वोल्टेज को बोलते हैं ब्रेक डाउन वोल्टेज। और यहाँ पे जो करंट होती है बहुत ही हाई हो जाती है जिसको हम बोल देते हैं इनफाइनाइट। तो यहाँ पे हमने लिखा भी है the R C, R C का मतलब reverse current is voltage independent, यानी रिवर्स जो करंट है वो वोल्टेज से इंडिपेंडेंट रहती है अप टू सर्टेन वोल्टेज, कुछ सर्टेन वोल्टेज तक, यानी यहाँ तक जो है कोई करंट कुछ नहीं होती अगर आप वोल्टेज को बढ़ाते भी जा रहे हैं।
As breakdown voltage and this voltage is independent current is called reverse saturation current. यानी जहाँ पे ये जो करंट है जो वोल्टेज से इंडिपेंडेंट होती है उसको रिवर्स करंट बोलते हैं। और एक टाइम के बाद अगर इस वोल्टेज को आप बढ़ाते चले जाएँ तो डायोड ब्रेक हो जाता है, तो उस वोल्टेज को बोलते हैं ब्रेकडाउन वोल्टेज। जबकि ये जो करंट होती है ये वोल्टेज से इंडिपेंडेंट होती है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा आता है, this reverse saturation current depends only on temperature of the junction. यानी जो रिवर्स करंट है ये सिर्फ किस पे डिपेंड करती है, जंक्शन के टेम्परेचर पे। यदि जंक्शन का टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा तो इसमें ये करंट क्या हो जाएगी, बढ़ती चली जाएगी। Okay, next point, for every one degree rise in temperature, अगर एक एक डिग्री टेम्परेचर आपका राइज कर रहा है यानी बढ़ रहा है, the reverse saturation current increases. Reverse saturation current क्या करेगी, इंक्रीज करेगी, इंक्रीजेस करेगी बाय अबाउट एट परसेंट, 8% के लगभग। एंड फॉर एवरी 10 डिग्री, और अगर आप 10 डिग्री सेल्सियस बढ़ाते हैं तो the I naught becomes approximately double, यानी जो उसकी मैक्सिमम करंट होती है वो अप्रोक्सीमेटली डबल होनी शुरू हो जाएगी एवरी 10 डिग्री टेम्परेचर पे, किसकी, डायोड की। ओके, अब इन PN जंक्शन डायोड में देखते हैं width of depletion layer inversely proportional to doping, यानी डोपिंग जितनी ज़्यादा होगी उसकी विड्थ उतनी ही कम हो जाएगी। दूसरा point, depletion is proportional to temperature. जो डिप-, इसका डिप्लेशन लेयर होता है वो टेम्परेचर के, अगर टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं तो अगर वो FORWARD BIAS है तो उसका जो डिप्लेशन लेयर है वो डिक्रीज कर जाएगा, और REVERSE BIAS है तो उसका जो डिप्लेशन लेयर विड्थ है वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। The depletion layer is equivalent to capacitor. और आप जानते हैं कि जो डिप्लेशन लेयर होता है वो क्या होता है, equivalent to capacitor and act as a dielectric. तो आप यहाँ देख रहे हैं कि इस तरह से डिप्लेशन लेयर में हमने क्या किया था, इस साइड पी था और इस साइड एन था, तो यहाँ पे जो आ गया तो एन एन आ गया, यहाँ पे निगेटिव और यहाँ पे क्या आ गया था पॉजिटिव। तो देखिए कैपेसिटर की तरह, और इसी को हमने बोला था एक फिक्टिशियस बैटरी जिसमें कोई करंट नहीं होती है। तो एक डाइइलेक्ट्रिक की तरह काम करता है, डाइइलेक्ट्रिक में जो करंट को फ्लो नहीं होने देता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट पे देखते हैं diode current equation I equal to I naught E की power small E V upon K T minus one, यानी आई नॉट जो है वो सैचुरेशन करंट है और ई क्या है, चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन या होल्स, और के बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है और वी वोल्टेज और या potential difference. Okay, FORWARD BIAS में देखते हैं कि डायोड का जो रेजिस्टेंस होता है वो कितना, तो वो होता है 10 ओम से लेके 25 ओम तक।
और REVERSE BIAS में कितना होता है, टेन की पावर ऑफ फाइव ओम, यानी बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस होता है। Reverse currents due to minority carriers across the junction. और जो रिवर्स करंट होती है वो अगर आप लगातार वोल्टेज बढ़ाते चले जाएंगे तो उसका टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा, तो उसमें जो माइनॉरिटी कैरियर्स होंगे यानी कोवालेंट बॉन्ड ब्रेक होंगे, उनकी वजह से वो रिवर्स करंट और बढ़ेगी और वो धीरे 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 आप वोल्टेज बढ़ाते चला जाओगे तो धीरे धीरे वो वोल्टेज भी बढ़ती चली जाएगी और वो करंट भी क्या होगी, बढ़ती चली जाएगी। तो इसके कारण एक टाइम ऐसा आएगा कि वोल्टेज डायोड आपका क्या हो जाएगा, डैमेज हो जाएगा। Okay, thank you very much.